सो यारो, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इंडियन टीवी शोज के रिपीटेटिव स्टोरी लाइंस के बारे में। आजकल टीवी शोज में वही पुराने स्टोरीज को बार बार रिपीट किया जाता है और लोग इस चीज से थक गए हैं। तो चलिए इसी टॉपिक को डिटेल में समझते हैं। तो चलिए पहले बात करते हैं कि रिपीटेटिव storylines होती क्या है। ये वही कहानी होती है जहाँ सेम कॉन्फ्लिक्ट, ड्रामा और ट्विस्ट को बार बार दिखाया जाता है। जैसे किसी शो में हमेशा वही फैमिली ड्रामा, रिश्तों में टेंशन या लव ट्रायंगल्स होती रहती है, कुछ भी नया नहीं होता। जब एक स्टोरी बार बार रिपीट होती है तो व्यूअर्स का इंटरेस्ट खत्म हो जाता है, हर बार वही देखने से मजा नहीं आता। अभी अगर देखो स्पेसिफिकली बात करें तो बात करने वाला हूं मैं तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो के बारे में। इस शो में वही पुराना ड्रामा रिपीट होता रहता है। कई बार ऐसा होता है कि ऑडियंस पहले से प्रेडिक्ट कर लेते हैं कि अगले एपिसोड में क्या होगा। ये चीज काफी फ्रस्ट्रेटिंग है क्योंकि लोग नए ट्विस्ट और सरप्राइज का इंतजार करते हैं। जो लोग शोज को देखते हैं उनमें से सेवेंटी परसेंट लोग रिपीटेटिव storylines की वजह से बोर हो जाते हैं और इनका असर शो के व्यूअरशिप पे पड़ता है, जिसकी वजह से शो का टी आर पी भी कम आ रहा है। अब बात करते हैं व्यूअर्स के रिएक्शन की। सोशल मीडिया पर लोग अपने रिव्यूज और ओपिनियंस को शेयर करते रहते हैं। Twitter, Instagram, फेसबुक पर आप देख सकते हो कि लोग कंप्लेन करते रहते हैं कि ये तो मैंने पहले भी देखा है या वो पुराना स्टोरी फिर से दिखाया जा रहा है। ऐसा फीडबैक चैनल के लिए एक वार्निंग साइन होता है क्योंकि जब व्यूअर्स बोर होने लगते हैं तो शो की पॉपुलैरिटी ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। अब सोचने वाली बात है कि ऐसा क्यों हो रहा है। प्रोड्यूसर्स और राइटर्स को नए आइडियाज लाने में प्रॉब्लम हो रहा है। बजट एक प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि नए स्टोरी लाइंस को डेवलप करने में उनको बहुत ज्यादा पैसा और टाइम लगता है। चैनल्स को रेटिंग्स की टेंशन होती है, इसीलिए अगर एक स्टोरी लाइन पहले हिट रही हो तो वो उसी प्लॉट को फिर से रिपीट करते हैं, लेकिन ये लॉन्ग टर्म में काम नहीं करता। अब सवाल ये है कि इसका सोल्यूशन क्या है। प्रोड्यूसर्स और राइटर्स को नए यूनिक आइडियाज लाने पड़ेंगे क्योंकि व्यूअर्स को फ्रेश और एक्साइटिंग कंटेंट चाहिए। अगर शोज नए स्टोरी लाइंस और ट्विस्ट को इंप्लीमेंट करते हैं तो सभी शो का टी आर पी काफी इंक्रीज हो सकता है। बाकी देखो इस चीज के बारे में आपका क्या ओपिनियन है वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।